Hello student, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आपका स्वागत है। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम अध्याय 8 चतुर्भुज का पार्ट नंबर 12 वीडियो है। इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर 1। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की ओर। तो स्टूडेंट, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 1। पढ़ते हैं और समझते हैं कि क्या बोल रहा है क्वेश्चन। पढ़िए, एक चतुर्भुज के कोण 3, 5, 9, 13 के अनुपात में हैं। इस चतुर्भुज के सभी कोण ज्ञात करना है। अर्थात चार कोण होते हैं। हमने एक चतुर्भुज मान लिया चार कोण ए बी सी डी। तो इन चारों कोणों को कुछ रेशियो में, अनुपात में बांट दिया गया है। चारों कोणों को तीन अनुपाते पांच अनुपाते नौ अनुपाते तेरह। तो ये हमारे क्या दिया है, अनुपात में दिया गया है। हमें क्या बताना है, कोण में बताना है, अर्थात डिग्री में बताना है कि कौन सा कोण कौन सा कोण कितने डिग्री का होगा। ठीक, तो क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, उम्मीद करते हैं आ गया होगा। अब चलते हैं सोल्यूशन की ओर। तो चलिए, सबसे पहले हमने 3 है, 5 है, 9 है, 13 है, तो सबको मान लेते हैं। इसे इसे हम मान लेते हैं 3, इसे मान लेते हैं 5, ये सी है हमारा 9 और ये हो गया 13। तो इसे हम जब एंगल के रूप मानते हैं तो एंगल हम समझ लेते हैं x, ठीक। तो ए एंगल क्या हो जाएगा 3x, बी क्या हो जाएगा 5x, सी क्या हो जाएगा 9 है तो 9x, डी क्या है अपना 13, तो डी मान लेते हैं 13x। ठीक, अब आपको पता है कि जब चतुर्भुज के चारों कोणों का योग क्या होता है, 360 डिग्री होता है। चतुर्भुज के चारों कोणों का योग क्या होता है, 360 डिग्री होता है, अर्थात 360 डिग्री होता है। ठीक, तो angle A plus angle B plus angle C plus angle D बराबर क्या हो गया, 360 हो गया। किसी चतुर्भुज के चारों कोण का योग 360 होता है। ठीक, यहां तक कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिए, अब जहां पे angle A plus angle B plus angle C plus angle D, ये था ना, बराबर क्या था, 360 था। तो हमें ए बी सी डी की वैल्यू रखना है। ठीक, तो ए क्या था 3x, बी क्या था 5x, सी क्या था 9x और डी था 13x। तो क्या हो जाएगा 3x plus 5x plus 9x plus 13x बराबर 360। ठीक, तो ये क्या हो गया आठ पाँच पाँच और तीन आठ, आठ और नौ सत्रह, सत्रह तीन बीस, बीस दस तीस, तो तीस एक्स, तीस एक्स बराबर क्या हो गया तीन सौ साठ। तो तीन सौ साठ बटे तीस क्या हो जाएगा, जीरो जीरो खत्म, तीन से कटेगा तो तीन बारह तीन आई छत्तीस, तो एक्स बराबर आया क्या बारह। अभी हमारे पास क्या है, सिर्फ x की वैल्यू आई है, x बराबर आया है बारह डिग्री, ठीक। तो हमारा क्या था, तीन पाँच नौ तेरह में गड़बड़ था, ठीक ना। तो a क्या था हमारे पास, a क्या था, a हमने माना था थ्री एक्स, तो थ्री इंटू एक्स, एक्स क्या है बारह, तो a हो जाएगा थ्री एक्स, तो थ्री इंटू ट्वेल्व, तो बारह तिहाई छत्तीस डिग्री हो गया हमारा a। A क्या आया हमारे पास, थर्टी सिक्स डिग्री आया है ए। उसी प्रकार बी, बी क्या है फाइव एक्स, तो फाइव इंटू एक्स की मान क्या है हमारा, क्या है बारह, तो बारह पंचे साठ, तो बी आ गया हमारा क्या साठ। उसी प्रकार सी, ठीक, सी, सी क्या होगा, यहाँ पे सी है, सी क्या हो जाएगा नाइन एक्स, तो नाइन इंटू ट्वेल्व क्या हो जाएगा वन जीरो एट, अर्थात वन जीरो एट। अब डी तेरह गुणे एक्स, तो तेरह इंटू एक्स का मान क्या है बारह, तो तेरह गुणे बारह क्या होता है एक सौ छप्पन, वन फिफ्टी सिक्स। अब यहाँ पे क्या है, एंगल ए आया थर्टी सिक्स, बी आया सिक्सटी, सी आया वन जीरो एट और डी आया वन फिफ्टी सिक्स। आप इन चारों को ऐड कर लीजिए, इनका सम होगा थ्री सिक्सटी डिग्री। तो हमारे पास क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन हमारे पास बोला गया था कि चतुर्भुज के सभी कोणों को ज्ञात करना है, तो हमने सभी कोण ज्ञात कर दिए। ए आया है थर्टी सिक्स, एंगल बी आया है साठ डिग्री, एंगल सी आया है एक सौ आठ डिग्री और एंगल डी आया है एक सौ छप्पन डिग्री, ठीक। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर वन होता है कंप्लीट। तो उम्मीद करते हैं आपको यहाँ तक अच्छे से समझ में आ चुका होगा। कोई दिक्कत आ रही है कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसे लग रही है कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कोई भी सोल्यूशन या कि कोई और सजेशन देने का आपकी राय हो तो बिल्कुल दीजिएगा कि हम क्या-क्या सुधार कर सकते हैं, कैसे वीडियो और अच्छे से बना सकते हैं ताकि आपको समझ में आए, ठीक है ना। कोई दिक्कत हो रही है आपको कोई भी पर्सनली चीज़ पूछना है तो आपको वीडियो लास्ट तक देखेंगे तो आपको एक व्हाट्सअप नंबर मिलेगा, वहाँ से भी आप किसी भी प्रकार का नॉलेज ले सकते हैं, ठीक। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपने परिवारों का ख्याल रखिए और सुरक्षित रहिए। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा, ठीक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर दो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।